मुकेश का परिवार बहुत गरीब था। वो किराए के घर में पूरे परिवार के साथ रहता था। घर में कमाने वाला एक और खाने वाले चार लोग थे और उनकी इनकम भी बहुत कम थी। उसके कारण जैसे तैसे उनका गुजारा चल रहा था। वो भाई बहनों में सबसे बड़ा था और उसकी शादी की उम्र भी हो गई थी। घर वाले बहुत परेशान थे कि आखिर कौन से माँ बाप अपनी बेटी इस घर में देंगे। बेटा, अब तो शादी कर ले, शादी की उम्र निकल रही है, आखिर कब तक अकेला रहेगा? माँ, मैं शादी तो कर लूँगा, पर अपने ही खाने पीने के कोई आता पता नहीं है, तो उस बेचारी को क्या खिलाऊंगा? तेरी बात भी बराबर है, पर तू ऐसे ही ज़िंदगी भर अकेला कैसे रहेगा? भगवान ने चाहा तो आपकी ये इच्छा भी पूरी हो जाएगी माँ। ऐसे ही दिन बीतते हैं। मुकेश के लिए कई सारे रिश्ते आते हैं, पर उनके गरीबी के कारण कोई भी लड़की मुकेश से शादी करने के लिए तैयार नहीं होती। एक दिन जब मुकेश अपने काम से पैदल घर जा रहा था, तभी उसे एक कार टकरा जाती है। ओह, I am so sorry, तुम्हें लगी तो नहीं? नहीं नहीं, मैं ठीक हूँ। अरे मुकेश, तुम? तुम यहाँ कैसे? बस मुंबई से पढ़ाई करके परसों ही घर आई हूँ। तुम कहीं जा रहे हो क्या? चलो मैं तुम्हें ड्रॉप कर देती हूँ। अरे नहीं नहीं, मैं चला जाऊँगा। अरे चलो ना, मैं छोड़ देती हूँ तुम्हें। फिर मुकेश गाड़ी में बैठ जाता है। कॉलेज के बाद तुम तो अचानक गायब ही हो गए। मैंने तुम्हें बहुत ढूंढा पर तुम मिले ही नहीं। यहाँ पर मन नहीं लग रहा था तो मैं आगे की पढ़ाई करने मुंबई चली गई। बस कुछ मजबूरी थी, इसीलिए अचानक से जाना पड़ा। ऐसे ही कुछ देर दोनों बातें करते हैं। फिर रागिनी मुकेश को घर छोड़कर वापस चली जाती है। वहीं उनके घर के सामने किसी अमीर की गाड़ी आई है देखने के लिए लोगों की भीड़ लग जाती है। अरे ये कौन थी? किसकी गाड़ी थी ये? पता नहीं, आज तक तो इनके घर में कोई आया नहीं। एक लड़की मुकेश को गाड़ी में छोड़ के गई, कहीं मुकेश का कोई चक्कर तो नहीं चल रहा? अरे इस फटीचर से कौन सी लड़की पटेगी। फिर सब हंसने लग जाते हैं। वही मुकेश और रागिनी में धीरे धीरे बातें फिर से शुरू हो जाती है और कॉलेज टाइम का ख़त्म हुआ रिश्ता फिर से शुरू हो जाता है। दोनों को एक दूसरे से फिर से प्यार हो जाता है। मुकेश, मुझे लगता है अब हमें शादी कर लेनी चाहिए। लेकिन मैं तुमसे शादी नहीं कर सकता रागिनी। अगर प्यार किया है तो शादी में क्या प्रॉब्लम है? तुम खुद तो प्यार में मजनू बन गए और मुझे भी लैला बना के रखा है। कर लो ना शादी, क्या प्रॉब्लम है? अरे यार, मेरी कंडीशन इतनी अच्छी नहीं है कि मैं तुम्हें सारे सुख दे पाऊँ जो तुम डिज़र्व करती हो। तुम तो एक बड़े घर की लड़की हो और हम तो एक छोटे से घर में रहते हैं, वो भी किराए का है। बहुत प्रॉब्लम है वहाँ, तुम कैसे मैनेज करोगी? अरे डोंट वरी बाबा, मैं एडजस्ट कर लूँगी। अगर मेरा प्यार मेरे साथ है तो दुनिया की सारी सुख सुविधाएं मुझे मिल जाएगी। रागिनी के बहुत समझाने के बाद मुकेश शादी के लिए तैयार होता है और दोनों शादी कर लेते हैं। सब कुछ अच्छा चल रहा था। माँ जी, घर में पानी ख़त्म हो गया।
हाँ क्या बहू, रुक जाओ, मैं अभी नल से पानी लेके आती हूँ। और सास वहाँ से घड़ा लेकर बाहर चली जाती है। अरे ओ कमला बहन, हमने सुना है कि तुमने मुकेश की शादी कर दी और बताया तक नहीं। हाँ, वो सब कुछ इतना जल्दी हो गया कि कुछ बता ही नहीं पाए। हाँ हाँ, हम समझ सकते हैं। फिर कमला वहाँ से चली जाती है, पर पड़ोसियों के गॉसिप के लिए टॉपिक छोड़ जाती है। सुना है कि इसकी बहू बहुत सुंदर है और अमीर भी है। सुंदर, अमीर और संस्कारी। मुझे तो अब तक ये हजम ही नहीं हो रहा कि इनके घर में बहू आ गई है। अगर हाजमे की गोली चाहिए तो कमला बहन के घर ही जाना पड़ेगा बहू देखने। फिर सारी औरतें कमला के घर आती है। अरे ओ कमला बहन, कहाँ हो? और कहाँ होगी, इतना सा तो घर है। अरे आओ आओ, कैसे आना हुआ? अरे घर में नई बहू आई है, शादी में भी नहीं बुलाया, कम से कम मुंह दिखाई तो करवा दो। आओ आओ बैठो। फिर रागिनी सबके लिए चाय और नाश्ता लेके आती है। वाकई हीरा घर लाई हो तुम। तुम्हारी बहू तो कितनी सुंदर है, पूरे मोहल्ले में इतनी सुंदर कोई नहीं है। सुंदर, सुशील और ऊपर से पैसे वाली है। तुम्हारी तो लॉटरी लग गई कमला बहन। अरे ऐसी बात नहीं है, हमें बहू मिल गई, यही सौभाग्य है। फिर कुछ देर बाद सब निकल जाते हैं और ये सब बातें पूरे मोहल्ले में फैल जाती हैं कि कमला के घर बहू आई है, वो भी सुंदर और पैसे वाली। फिर एक दिन, कोई है क्या घर में? अरे आओ आओ बैठो। अरे मैं तो बस बहू देखने आई थी, बहुत सुना है उसके बारे में। अरे बहू, तुझसे कोई मिलने आया है। प्रणाम आंटी। अरे जीती रहो बेटी। कमला बहन, तुम्हारे तो भाग ही खुल गए, बहुत सुंदर बहू लाई है आपने। अरे चाय पी के तो जाओ। अरे नहीं नहीं, मैं तो बस बहू देखने आई थी, देख लिया, अब निकलती हूँ। ऐसे ही बहू देखने हर रोज कोई ना कोई आता था। रागिनी इस बात से बहुत परेशान हो गई थी। माँ जी, ये सब क्या हो रहा है? ये बार बार मुझे देखने क्यों आ जाते हैं? इन्होंने पहले कभी बहू नहीं देखी क्या? अरे बेटा, हम गरीब हैं ना, तो इन्हें लगता है कि हमारे बेटे की शादी कैसे हो गई। इससे पहले कई रिश्ते हमारे गरीबी का मजाक उड़ाकर चले गए। जाने देना, तू ज़्यादा मत सोच। देखने आते हैं और देख के चले जाते हैं, आखिर क्या ही काम है इनको। ठीक है माँ जी। रागिनी घर में तो एडजस्ट हो जाती हैं, पर बार बार आने वाले मेहमानों को एडजस्ट नहीं कर पाती। फिर एक दिन, बहू, आज शाम को मुकेश की बुआ और चाची आ रही है तुझे देखने। फिर से? कल ही तो आई थी बुआ जी। हाँ, वो मुकेश की चाची को तुझे देखना है ना, इसीलिए उसे लेकर आ रही है। ठीक है माँ जी, कुछ तो करना ही पड़ेगा इनका। रागिनी इन सब बातों से बहुत ज़्यादा परेशान हो गई थी। उसकी सहन करने की लिमिट अब ख़त्म हो चुकी थी। फिर क्या, जब मुकेश की बुआ और चाची आती है तब।
देखो, ये है मुकेश की पत्नी, है ना सुंदर? बहुत ही सुंदर है दीदी। अच्छा कमला दीदी, एक बात बताओ, आपके पास जब पैसे थे तब आपने इसके बाप को कुछ कर्जा दिया था क्या, जो इसके बाप ने इस छोटे से घर में रहने वाले लड़के को अपनी बेटी दे दी? बस इतना सुनते ही मानो ज्वालामुखी फूट जाता है। रागिनी का सब्र का घड़ा भर जाता है। क्यों चाची जी, गरीब क्या इंसान नहीं होते क्या? ये ज़रूरी है क्या कि हर लड़की पैसे के पीछे ही भागती हो, या हर लड़की का बाप उसे अमीर घर में ही ब्याह दे? अरे घर में सब अच्छा है पर उस घर में प्यार सम्मान नहीं है तो उस पैसों का क्या अचार डालेंगे? प्यार में इज्जत मान सम्मान मायने रखता है। अगर ऐसा हो तो छोटे से घर में भी सब खुशी खुशी रह सकते हैं। महलों में रहकर झगड़े ही करने हो तो पंच पकवान भी फीका लगने लगता है। खैर, रिश्तों की अहमियत आप क्या जाने, आप बस गरीब अमीर करते रहो, पर कभी ये मत सोचो कि गरीब के घर बहू नहीं आ सकती। भगवान ना करे कि आपको भी कल ऐसा ही दिन देखने को मिले। इसके बाद चाची और बुआ की पूरी तरह बोलती बंद हो जाती है और वो वहाँ से चली जाती है। ऐसा नहीं था कि उसके बाद लोगों का आना बंद हो गया। लोग उसे देखने तो आते थे, पर कभी ये नहीं कहा कि गरीब के घर बहू आई है।